शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें अजिए गुरूर ब्रम्हा गुरूर विष्णू गुरूर के महें गड़ा, गुरूर का शाथ परगमा, सच में सी गुरूर नमा का शाथ वुरूर ओुरूर गुरूर जो इस लेक्षमी चोधरी हैं जी हां दीदी आपसे कोई मिलने आए है आए बैठिए मैडम हम लोग का काम खड़े रहना है टैठ्टा नहीं करिये क्या काम है हम इंकम टैक्स रिपार्टमेंट की आदमी है आपके हजड़न दिन के चौधरी के हैं रेड़ गरी है आपके हजड़ा और मैं क्या करूं घबराओ मत दीदी इंकम टैक्स की लोग हैं कोई भूत प्रेट नहीं जो कच्छा खाजाएंगी मैं तुम्हार साथ कि आप कहा है अंदर है सर्च्वती सर्च्वती हम लुग गये हम दर बाद होगे अब क्या होगा है कितनी बार, कितनी बार तुमसे कहा था ना कि लॉकर की चाबी भगवान की पीछे मत छुपा कर रखा करो, अब हम पकड़ेंगे ना, वो सब ले जाएंगे, सोना, पैसे, घर, जा, ये घर नहीं, सब कुछ लक्षमी, सब कुछ, नहीं, इस घर को बचा लीड़े, जी, मैं आपके हाथ जोड़ती हूँ, पहर पड़ती हूँ, हमें घर से बेगर मत होने जीजी, ठीक है, आज हमारी शाजी की पिछिस्वी साल की जाय है, मैं तो तुम्हें कुछ मनाही नहीं कर सकता, अब मैं वहीं करूंगा, जैसे मौके पर, हर ब्योखुफ बीवी का अक्र अरे वहीं देखो, जब हजार कंजूस मरे थे, तब मैं पैदा हुआ था, यह रख लो, यह भी वापस ले लूँगा, और पुलीस को टेलीफोन करूंगा, कि फिल्म वालों ने नकली पुलीस की वर्दी पहन कर, जैसे आपने बोला था, वैसे ही किया, फिर भी डालाग बो रुपे और ले लो, और दफा हो जाओ यहां से, जी थैंक्यू, क्यों जी जाजी, क्या ये इंकम बैक से आदमी नहीं थे, जोगा खा गई ना, लेकिन ये सब करने की क्या जरूरत थी, शादी की 25 वी साल गिरभ, जब किसी की बीवी, उसके साथ ना होकर, माएके जाकर बै हाट हो जाता तो, हाट, तुम्हाला हाट तुम्हारे पास है कहाँ, उसके साल पहले, जब हमने अपनी सु आगरात मनाई थी, तुमने मुझे दे दिया था, यहाप क्या कह रहे है, आपकी साली हाँ खड़ी है, ऐसे दरा रही हो, जैसे को तोप खड़ी है, यह तो साली, सा जाजी, लगता है, आपके मजाग करने की आदत, और सोना खरीदने का शौक कभी खड़ नहीं होगा, मजाग की आदत, चली में जाए, लेकिन असली सोना जैसे, गाओं की शुद्र लड़कियां, गाओं की शुद्र लड़कियों जैसे सुन्दर सोना, शायद इसकी चाहत क हाँ, देखा जी जाजी, आपका बेटा कितना चाहता है अपने मम्मी डैडी को, एक ही माला में दोनों का किरफतार केंगी हाँ, किरफतार ताब अमित को होना है, शाधी की वर्माला से, बेटे, अपनी शाधी की जूबिली पर मैं तुम्हें यही तोफा देना चाहता मेरा करिये बन गया, और इसने भी मुझे तुम्हारे जैसा खुबसूरत त्यारा सर्टिफिकेट दिया, इसलिए बेटे पटा-पट कर लो, लड़की भी मैंने पसंद कर ली, बस स्रिफ हाँ करने के लिए कल निर्मल निर्मल गाउ जाना है, निर्मल गाउ, पीटे, तुम मारी बहुबे नहीं की, हमने इसकी फोटो भी मंगा लिए, तुम्हें दिखाए, नहीं, मुझे नहीं देखना, क्यूकि उस्ते कोई फाइदा नहीं है, तुम्हें दिखाए, लक्षमी, अपना बेटा कितना समझदार है, वो जानता है, उसके फादर ने फैसला किया है, उ आप गरत बोल रहे हैं, दिल और दिमाग सही रखने की तिर्फ एक ही शर्त है, दिल और दिमाग होना चाहिए, गुट बाई, गुट बाई, गुट बाई, चुनो, कल 15 और और स्ट, हिद्मासर साब में मुझे बुला है, लड़की भी वहीं की है, एक पंथ, दो कार्श, उ आप गरत बाई, गुट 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 बाई, पूलो बच्चो भारत माता की जाए है अब मैं अपने मुख्य आती थी चौदरी साहब से निवेदिन करूंगा कि वो बच्चों से दो शब्द कहें आईए प्यारे बच्चों नौनी हालो भारत माता की बग्या के फूलो अब मुझे बताओ भारत माता की जाए इसका मतलब क्या है खासकर भारत माता इसका मतलब क्या है जो मुझे बता सकेगा मैं उसे इनाम दूँगा कि यह क्या बच्चों जिस भारत माता की तुम लोग जाए जाकार कर रहे थे इसका मतलब तुम्हें नहीं मालूं क्या इस गाओ में ऐसा कोई नहीं है जो भारत माता का मतलब जानता हो मैं बता सकती हूँ आओ माधूरी आओ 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 चौदरी साहब यह वही लड़की है जिसके बारे में मैंने आपसे जिकर किया था मैंने पैचान लिए अगर तुम्हें इसका मतलब मालूम हो तो हो सकता है यह पुरस्कार तुम्हें ही मिल जाए बोलो बारत माता का मतलब है हमारा देश कश्मीर से कन्या कुमारी तक अरब सागल से बंगाल की खाडी कि पार्टमाता कई बने सतने के अरू झाय समय जो कुछ भी है आपिज सनौ इसमें जो कुछ भी है वाइबल खुरा शारीफ, गीता वी फुछ भारत माता है भारत माता देश का नाह aware वह माहनात्म इसकी प्ञाएव और माह है तब ही तो वह भारत माता कहला थी हृव सब मिलकर एक साथ बोलो भारत माता की मां कहा है अपनी मादूरी दीदी को पुरुफकार मिला है इनाम और इनाम देने वाले वो घर पे चल क्या रहे हैं क्या हमा देखो चलो चलो आरे मुलू कारी में कि महां बेटिया आई गंगा बहन यहीं है चादरी साहब जिनके बारे में मैंने आपसे बात की थी आपने आने की खबर तो थी होती मैं मैं तो बहन जी आप परिशन मत हुएंगे दरसल हेड़ मास्टर जी ने आज हम आज हैंगे आज हैंगे आज हमें स्कूल में बुलाया था हमने सोचा क्यों न दोनों काम साथ करने काम कौंसा काम मैं बताता हूँ जी मैं अपनी पत्नी लक्ष्मी देवी से बहुत प्रभावित हूँ तो कि यह गाओं की रहे और गाओं की सुंदर्धा मैं ऐसी एक परवित्रता महांता है जो शा पूरा स्वोच क्यों जी बेटी अब हमारा पुरसका देने का वक्त आ गया है हम अपना इकलोता बेटा तुम्हें पुरसकार में देना चाहते हैं अजी अगर आपको इतराज नहों तो यह शाजी पत्की है जोद्री साहब जोद्री साहब मेरे पास कहने को शब्द नहीं है इस वरेटी इसने बड़े घर की बहु बनेगी यह मैंने सपनी में भी नहीं सोचा था मेरी मादूली में बहुत पुन्न की होंगे बहन जी पहले देहज की बात्चीत हो जानी का अगरी शाहब यह क्या देहज और आप हाँ देहज मुझे चाहिए क्योंकि देहज हमारी सब्यता का एक रिशेश अंग है पचीस साल शहर में रहकर भी मैं अपनी सब्यता को नहीं बूला है तेहज में मुझे चाहिए करेली की भाजी अरर की दाल नम के आलू हरी मिर्ची का आचार औरंच में जखा लेने से पहले खीर जिसमें किसमिस उगेरा उगेरा परादू मुझे चाहिए एक वक्त का खाला माजुरी के हाथ का बनाओं सूरत और सीरत दोनों है आपकी बेटी में खाला जो बनाया है ना मैं सालों तक उंग्लिया चाटता रहूंगा आप उंग्लिया ही चाटते रहेंगे या ब्या का मुरद भी निकल वाएंगे मैं बेखुफ हूं क्या यहां आने से पहले पंडित से मिलकर शाजी की तारिक भी पक्की करी है ठग्रे मंगलबार बढ़ा ही शुर्दिन है तो आपको कोई इतरास तो नहीं है बहेंजी इतरा पर उने नाम में दूंगा अपनी दीदी आहां क्योंने क्योंने अभी चलो हमारे साथ मास्ते जी मैं आपका बहुत आभारी हूं आधी की वज़े से मेरे बेटे की किसमत कुछ पर आधी की आधी कि मुद्धी से मिलने आए तौम मतलब आधी मैं ने लिपकी देख ली कि वित अवह और उने वाले आधी कर दिया कच्छा काम तेरा बाप करता ही नहीं कि तेरा होने वाला साला तेरा इंटर्व्यू लेना चाहता है इंटर्व्यू पार का बोला भाला बिलकुल मासुम बच्चा है तु जान मुझ कहार जाना इस विचारा खुश हो जाएगा मैं तो पहले हर्च कहुं कि ता जोड़ी पर एरी कुछ शीकांट आया जी शीकांट यह बतमीजी नहीं है यह हमारे खांदान की परमपरा वाह जी आप तो बिलकुल फिल्मी हीरो लगते हैं मेरी जीदी किती नसीब वाली है आखिर बेटा किसका है चलो जीकांट जो पूछना है पूछ लो जीडा जी मेरा पहला सवाल अगर हमाले ना होता तो क्या होता यह अगर हमाले ना होता तो क्या होता अगर हमाले ना होता तो क्या होता तो ऑकर यह पता हमाले ना होता तो क्या होता अगर यह थंडी अवाय हमारी देश की का हृपकर वोड़ा बेटा कोजवाव है तुमाने पास मैं हार गया हूं पिदा जी आप से भी और आपके होने वोली बहु की छोड़े भाई से भी मैं नहीं जानता नहीं जानता नहीं जानता तो मैं बताता हूं अगर हिमाले ना होता तो तेन दिंग किस पचड़ता क्या बात है तुम बार बार आंक क्यों मार रहा हो यह क्या मिस्ट्री नहीं अप्शूगल है कहते हैं कि जब एक आंपर पड़ाती है तो अशुब होता है अगर तो अपनी आप ठीक हो जाए तो नजर की बात कर रहा हूं तुम नजर यह के बात कर रहा हूं इस अगर टाइव पार शादी के बात जिरा जी के साथ लेंड़न जाएगी न यह भी कोई पूछने की बात है और बहुर यह पेटे को हम हमेशा साथ तात रखें यह बताओ कि अगर यह जादी कह रहां है रजगुले कहां है प्रिज में रजगुले का रहा है यह बताओ के लोग देख देख कर कर दो देते हैं अगरम कि अगर जादी का है तो यह बताओ जीदी की शादी वे तुनिये फृज मेरा अजगुले कहा है वो तो मेरे कमरे में भूली गया था ये ब्रीफ केस में प्रीफ केस में जल्दी जाक ले आओ जाज़ी आप कुछ पूछ रहा था मैं पूछ नहीं रहा था मैं कह रहा था शादी ब्या है कोई वजाख्त नहीं तो अपने आंगर में गड़े हुए सोने का कितना हिस्ता तुम अपी बहन को दोगी कम से कम 20 तोले सोना तो दोगे ही है कि अब दिया अब दिस्तों तो दूंगा यह वह क्या कि इतना तो देना ही पड़ेगा मतलब जो यह तो देना ही है समयली जी कि बस ते दिया है कि रजकुले नहीं खाओगे जी नहीं है पर गया है कि अब जी फिर कोई नया मजाग किया है तर्कुल नहीं तर्कुल नहीं पर नया मजाग के शुरुआज जरूगी है कि अब मैं क्या करूं दीदी की जिंदगी का सवाल है लेकिन बीस तो लास होना शिरिकात तुम्हें दुविदा का सामना करना ही होगा दीदी की शादी होगी होगी और जुरूर होगी कि शुरूर लोश्मी तो अब मजाग नहों तो जिंदगी का नवक कम हो जाता है मजाग अशी खुशी इसे सहत और उमर भी अच्छी रहे इसलिए हम दोनों की हैल्थ इतनी अच्छी है आओ श्रीकान आप तो पकी है ना जी कौन सी बात तो अब तो आपने कहा तो तो मिला आप तो मिलाओ शिरकान यह साड़ी माधुरी को देना और कहना यह साड़ी नहीं हमारा प्यार है बस अब तो हमें उश्रुप घड़ का इंतजार है जब माधुरी के सिंदूर की चान्मी हमारे घरांगन में चमकी बत्रुप लाँ नहीं हमारे लात चमकी रहें कच्चोरी पे कच्चोरा चोरा चोरी से भी गोरा गोरा पसंद है या काला पसंद है बोरा पसंद है या काला पसंद है बहुत कुछे ऐसा घरवाला पसंद है अज जजी छोड़ो मा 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 चेड़ो ना क्यों से पताओं में कसे सुझाओं मेरी पसंद मेरी अलकों में बंद है करें बंद है करें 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 कर दो कर दो गरे को होगा मुष्के रिखाना ताले को देगा ताना जमाना सचना हबारा चाहे हो काला होगा उती को प्रशानी भाना गोरा खाएगा काला दे जल आएगा नहीं तुर जाएगी दे नहीं आएगा बहुत तुझे कैसा घर वाला पसंद है कैसी बताओ में कैसी सौझाओ मेरी पसंद मेरी उल्पों में बंद दे कैसी बताओ में जल्रा में बंद आना और वाला वैगव लाला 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 आप फक्त तर नम कि पढकkeep या तजड़ा मोटा सजना मेरा का थोचाई जेका बती बुला के जिलना अब खोटा मैं पॉजल मिठाईगा थोटा सेह मिठाईगा कैसे वो जो ठाईगी मोटा जो मिल जाईगा फोल सुछी कैसा घरवारा पसंद है अज जर छोड़ा ना ना चेड़ो ना कैसे बताओ तुमने कैसे समझाओ मेरी पसंद मेरे उल्टां में बंद जै हां हाँ हाँ, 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 हाँ हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ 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 है अमेद यह शराव है बड़ी जोशीली चीज़ है इसके समने हाथी घोड़ा शेक साब चुहे बन जाते इसलिए तो कहता हूं दो पैग और मार और कर दे अपने बाप परवार हुआ है कि यह बत्तमी जिनाई पिस्तौल है और इसमें छे गोलिया है जो आज फैसला करेगी आपकास कर रहा है किस कबारी की यहादर उठाला है कबारी तो आप है जो का ऑघर मेर आमने इस थो पर दी को दादाère में अब तुर्धी सरगी निदी अगे तुमने तो प्यारी गट कर लो है ね की दी जान से मारेगा इस खीलोले से किलोना नहीं यह असली पीस्तोल है करे Salt तो पने होते हैं आहे होकी कि ऑल्या सबस्क्राइब क्भक्राइब नहीं होगी को ऑढगा Sana कर दो आफ दो आफ दो आफ दो यह क्या तुमने यह अनुत अपिछ उगया आफ़ अच्छ मी केरी आफ रखना कर लो यह शादी होगी जरूर होगी अगर मेरी आफ्री इच्छा पूरी नहीं हुई तो मैं भूत बंगर इस रहा लायक को इन्दगी बर आपको कुछ नहीं होगा अच्छा है लक्षमी तो हम हम चलते हैं भूल चुक लेनी देनी एक ही दुख रहे गया मैं अपने बेटी की बाराद नहीं दे पाऊंगा आप है यह नहीं हो सप्टाध इसे कि नहीं हो सकता है टे लोगी किस रोगी आप कि यह है अभागा कि अचली का अटीड वह ओश्राइं अव्र्कांण तो कि आ tap तु यहां बैठा है और मैं तुझे सारे गाउं में ढूंडाया है कि अब बिल्कुल असली लग रहे हैं है ना मस्थी अरे बेटे आदमी का बस चले तो नकली जेवर तो क्या आदमी भी नकली बना डाले अच्छा बेटे यह बताओ तुम लोग कौन सा ट्रामा खेल दें दुर्गा पूजा में सवत्री यह जेवर पहनकर सवत्री का रोल मैं खुद करूंगा मास्थी अरे बेटे माधूरी की शादी की सारी तैयारियां हो चुकी है ना और देखो अगर मेरी मदद की जरूरत पड पी जरूआ हो बोले फीजान लोलेकर सपाय्मा प्रामे मास्टरी की सीवत्की जर्ड़ता बादेर, मोझे जरूरत पुमा जर रेटे मेरी मद्द्दू मैंकर रेखोंगा सारी जरूरता बताम båंचित्वी यह जरुद्धां प्र Вс rod certain भ경ें हो जरूरता बल्ड़ता बताना या को बुलाई तेरे का समय हो गया वे ओदे झाल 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 खिर सब्सक्राइब कि आपको कि गद्वाइश शादी की नहीं किए चादी हो चुकिए नहीं पिताजी ये शादी नहीं ये मजाग है एक नाटक है कि आप कहते हैं कि लड़का पवित्र होती है बिलकुन सोने की तरह तो पूछिए गवारन से कि यह सोना नकली क्यों है कि आप जिन्दे की भर गाउवालों की आर्थी उतारते रहें आज खुद अपनी आँखों से देख दीजिए कि आपके भोले पंद को इन नकली लोगों ने कितना साही पैचाना है जब यह सोना ही नकली है तो यह दुल्हन भी नकली होगी सच पूछी पिताजी यह साथ वजावट यह माँ यह भाई मुझे सब नकली लग रहे हैं खास दोर से यह भाई शेकान कैई सेबर अखली ही ही है अमिट बेटे मैं तुम्हें सर्सल जाता हूं अरे मैं मजाक में शेकान से 20 तोले सोना मांगा था मजाक में दिये हुए जेबर नकली ही होते हैं असली नहीं मजाक करना तो आपका पेशा है पिताजी और आज इसी चक्कर में मेरी जिन्दगी को जिन्दा मजाक बना रहे थे लेकिन अब और नहीं अगर आपको यह जूटे और गंदे कि अब चाठी और थेलें चाठी बढ़ा दूब होने से बचा लीचा यह जाने वालु तो बख़वान है पर मुझ से भी बहुत बदी हो गया इस तो मालूम नहीं था कि छोटी-छोटी मजाख बरे-बरे रंग खिला सकती है थोड़ी सी चिंगारी इतनी बरी आग लगा जेती है कि अधिए प्रेटे का खून गरम है कि ठंदा होने में समय लगेगा लेकर चिंदा नहीं कीजिए बहुत जल्दी ही गाजे-बाजे के साथ अपनी बहु को विदा करके ले जाओंगा यह मेरा वादा रहा नमस्ते रहे हैं आज तुम्हें बुस्ती की लाज रखती है इन मौके पर मुझे बर्बाद होने से बचा लिए वह सब ठीक है यार मगर मुझे तेरे डैडी भी बहुत गुसा रहा है जो बगार जवान बैटे के राह लिए हर फैसला खुद करते हैं आएंदेस अपना फैसला कुद किया कर विए ओकर अपे अपने बेहन का जीवन बर्वाथ कर दिया चाहसा लारो मौ मारो मुझे बंपु गुष्य है मैं बहुत की आग लगाई माँ, श्रीकान को माने से पहले इतना तो सोच लो कि एक भाई नी जो खुछ भी किया, अपनी बहन की भलाई के लिए किया इसकी भूलेपन को माफ कर दो, माँ अब रोने से और अफसूस करने से कोई फारदा नहीं जो बात नकली सेवरों से शुरू होई वो नकली चेहरों पर आकर खत्म हो गई, तुम फिकर मत करो मा, अगर मेरी मां में ताकत है तो सारे असली नकली बंधन को तोड़कर, एक दिन मेरा सिंदूर, खुद भखुद आकर मेरी मां में लग जाएगा खार मेरा सिंदूर, खुम अगर समाइब का करो मेरίν मेरी मेरी में थैऽर, ये फिर वर दो acia जएगा झाल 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 कर लोट इंटोभी के लिए लेडिसाब का इंतसार करें सब लेडिस आगे मैं अब दी आतो अब दी आतो यह कि पर हम इसे ए हाँ आदिस इंटर्विव गर्ल्स गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग मेरा नाम कुमार चैटर जी है मैं इस कंपनी का करता धरता होल एंड सोल हूं मेरी इजाज़त के बगार इस कंपनी के नल में पानी तक नहीं आता इसलिए आप लोग साब अपना पता हिस्ट्री जोग्राफी मुझे बता दीजे प्लीज मेरा ना मंजु चौधरी है पता जरी वाला बंगलो और प्लोड कोला ब्रेज चांता कुड अजी मेरे नाखे इस्कूज मी एस्क्यूज मी आभी क्या व्यू कर वाने आई है मेरा मतलब इंटर्व्यू के लिए है आज तो प्लीज सिट डाउन यहां यहां आप मुझे अपना कॉंटेक्ट नमर दे सकती है क्यों नहीं वह क्या कि कभी कॉंटेक्ट की सरवत पढ़ जाती है ना पहले नोग्री तो मिले दीजी पर कॉंटेक्ट की बात होगे यह नोग्री तो आपको मिल गई समझ जी है बॉनिंग यह यह साहब कॉन है? हमारे बॉस यही तो लेंगे सब का व्यू आई में इंटर्विव ओ आई सी हलो मैं भगत बोल रहा हूं हां भगत सब बोलिए कर लिए हमने मिनस्टर साब की भांजी का स्वाल कर लिया है वो मंडे को ओविश वाइन कर लिए लेकिन सर वो इंटर्व के लिए मैंने कवी लड़कियां बुलाई है उन्से क्या कमगा मैं जैसे कहता हूं वैसा ही करूं मिलस्टर साब की भांजी का सवाल है अब चाह करूं ओके तो हलो हलो कुमार को अंदर बेजना तब तब करना बंद कर देती है कुमार सहाब क्या है आपको बड़े साहब ने अंदर बुलाया देखा मेरे बगर तो इस ओफिस में कुछ हो ही नहीं सकता मैं अब भी आता हूं कि आपने मुझे बुलाया सर हाँ वो इंटेव्यू कैंसल कर दो समझे के सर हमारे एमडी साब का टेलिफोन आ गया होगा जानता हूं आप बहुत बड़े जोच्छी है आप जाएए और ढंग से इंटेवी कैंसल किजिए और देखें किसे को बुरा ना लगे आप फिकर मत कीजिए सर इसके पहले दमें कितने इंटेवी कैंसल कर चुका हूं कि ऑप लोगो कि विए पेवियो कि एक बहुत बुदी खबर है अभी अभी हमारे बॉस अमीत कुमाद्री को उनके डॉक्टर का टेलिफोन आया और जिस बात का उन्हें डर था वो सही निकला क्या हुआ उन्हें सर उन्हें पाइल्स पाइल्स का कैंसर हो गया आए राम देखिये भगवान की भी क्या लीला है अमीत सबका लंबा लंबा कद गोरा गोरा रंग नीली नीली आखे और तो भी उन्हें कैंसर हो गया और वो भी पाइल्स का लीज हमारी दुआएं दीजेगा उन्हें पाइल्स कैंसर छूट की बीमारी है चलो गर्स मैडम आप गई नहीं जी नहीं क्योंकि मैं आपको होस्टर ले जाना चाहते हैं मुझे यकीन है कि कैंसर की बीमारी आपके बॉस को नहीं बलकि आपको है मान गया मैडम आपको आप भी बड़ी शांदार चीज है और मैं भी बड़ी उची चीज हूँ इसलिए अंदर वाले ने जो चीज पैदा की है मैं आपको बता देता हूँ हमारे बॉस को उपर वाले किसी चीज का टेलिफोन आया कि उसके नाजुक सी चीज को नौकरी दी जाए इसलिए बीमारी का ड्रामा करना पड़ा लेकिन आप भी बेमिसाल चीज है इसलिए नाजचीज को मौका मिलते ही मैं आपको फिट करवा दूँगा आप भी बड़े दिल चास्ती थी रियली थैंक्यू गुद मॉर्निंग सार यस सार मेरा नम मालकी चोदरी है मैं यहां इंटिवी दिने के लिए आई थी लेकिन आपके असिसेंट ने बताया कि आपको अचानक कैंसर हो गया क्या क्या कैंसर मुझे बड़ा जुटा आदमी है कुमार जी हां सारी लड़किया आपको सहत की दुआ देकर चलीगी सिर्फ मैं रहेगी यह जानने के लिए कि आपको किस टाइप का कैंसर हुआ है घूस का कैंसर किसी रिष्टदार को लगाने का कैंसर या सिफारिश का कैंसर एग्जैक्ली किस टाइप का कैंसर हुआ है देखे आप जूट मूट कारोप लगा रही हैं मुझपर उड़ी पीज लीव नाओ नो, आई विल नॉट, मैं इस जूटे इंटिव्यू का परदा फाश करके रोगे, इस फरेब की कहानी को मैं अखवारों तक ले जाओंगे, ताके दुनियावालों को ये मालूम पड़े, कि आप जिसे बड़ी लोग, हम जिसे छोटे लोगों की मजबूरियों का किस तरह फा क्या है, लेकिन मैं आपको छोड़ूंगी नहीं, कुछ दे सर, हलो, कुमार, अभी अभी जो लड़की मेरे केवन से गई है, उसे बाहर ही रोपना, और तुम फड़ा नंदर आओ, हलो, हाँ पगत सर, अभी अभी एक बहुत ही तुफाई किसम की लड़की मेरे केवन ने उसने हम सब को अख़बारों में घसेनी की धंकी थी है, वो मिनिस्टर की भांजी वाली बात काफी बंदा मी बन सकती है, ची, थैंक यू, यह सर, उस लड़की को अपॉइंबन लेटर दे दो, सर, आप बहुत महान चीज है, और तुम बहुत ही घटिया चीज हो, अगर अपर्णमेंट दे कर मेरा दिस अपर्णमेंट दूर कर दिया, सर, थैंक यू, सर, थैंक यू, थैंक यू, सब्सक्राइब करेंगे उसके अलावा भी अगर मैं आपकी कोई आथी क्रूप से मदद कर सकूँ या शारी कुरूप से मदद कर सकूँ तो मुझे भ़हत खुशी होगी है आपको भी होगी है अब है और टो डिस्टब में फर नेक्स आफे नवा प्ली थेंक यू यू कर दोच किहीं को गाद को कुछ 이제 ब लुड ही कि यह सब्सक्राइब क्या हुआ है वह क्या बताओ न वहीं जो हम जाते हैं मुझे नौकरी मिल गई यह कंपनी में उनकी प्रेवेट सेकेटरी की तुम्हें नौकरी मिल गई अरे हाँ बाबा और उन्होंने तुम्हें पहचाना तक नहीं मैं श्रीकांत उन्टी आंखों पर लगा हुवा काला चेश्मा भी तक उत्रानी दीदी यह सब मेरी वज़ा से हुआ है अगर मैंने उस दिन इतनी बड़ी बेवापोफी ना की होती तो आई तुम अपने सुसराल में अराम से जीला जी के साथ चैन की जिंदगी बसर कर रही ह बंद करो यह रोना दोना तुमने जो कुछ भी किया अपने बेहन के भलाई के लिए कि लिए इस वक्त मुझे तुम्हारी सक्थ जरूरत है तुम्हारे बिना मेरी सुन्दी के काई नाटक बुरा नहीं हो सकता नेरी मादद करोगी ना दीदी तुम्हारे लिए अगर में अपनी जान भी देदू ना तो कम है भगवान में चाहा तो यह नौबत कभी नहीं आएगी चला ने मादूरी जारहे है कुस देखा तुमने भंबाई की हवा लगई है माधूरी पो उच्रेड़ी की सैंदल लटक-मठक चाल अचाथि जरा गौर से देखो है माधूरी ने तो मांगसे सिंदूर भी हटा दिया है अरे बहना भंबाई में ना तो ना सिंदूर की कमी है ना सिंदूर लगाने वारी तरी तो देखो बड़े आए बभाई की चुड़िया प्रे बेटी तैसे क्या दिख रहे हुआ कुछ नहीं है मेरी वज़से नहीं भाट कुछ गताए तक रूस्ट pää mau तो क्वांव से जाकर कहान तक चली गई है मनबई पहुँचकर तुने अपनी मांग का सिंदूर भी३ाचा दिया मा当 Fish जो सिंदूर मेरी मांग तक आ कर लटकिया हो वर संदूर लगाने से फायदा है क्या अगर मेरी माँ में शक्ति है我也 तो मेरा संदूर खुद ब खुद आकर मेरी माँ में लग जाएगा है मा है विन में तुम्हारी वेटी को नौकरी मेली है ना उसकी बॉरा तुम्हारे दामाद है अच्छा उसमें तुझे पैचाला भी नहीं नहीं मा अभी सिर्फ जान गए धीरे धीरे पैचान भी जाएंगे बस तुम्हार आश्रवाद मेरे साथ है मा तुम बक्तों से खुश हो सकती है नाराद हो सकती है इसी तरह तुम्हारे बक्तों का भी अधिकार है तुमसे खुश होने का नाराज होने का मैं तुमसे बहुत नाराज हूँ आखिर तुम्हें दून्स क्यों कि हम पर मेरे बैटी की शादि हो गए लेकिन बहु घंगी आई जब तक तुम्हारे पुजाने ही करूंगी जब तक मादूरे इस घर की बहु बन करनी ही आएगी हाँ तुम्हें लाव भुम्हें आई tenants thou अ अ तुम ने प्रेम्य इश्किया भी है और तुम बद्भूदार फुन लाई हो और जादा हुँँरा था लेक्राइश बसंप्राव कर लो तुम जाकर फॉंद्र स कर लो हमेशा इन व्र यहsome तो तुम को किसनी बार कहा है कि मुझे अंकल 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 करूआ यहां है तुमको इतनी पर कहा एक है कि मुझे अंकल अंकल मत बलाया करो। अंकल को उंकल नहीं बोलुकी। ओर निहां कि कोशिष नहीं दो करूं द हेला थी खृष थिटो अपनी प्रहारी एंकला दॉक हमगा तर फोसी प्वाद आयकर तुम्हारे लिए बाजू के बगीचे से उनके कुटों से बचकर ये फूल चूरी करकर लाता हूँ अच्छा है ना लेकिन अफसोज फूलों की सिल्वर जुबिली हो गई लेकिन मैं तुम्हारा दिल जीत न पाया हां मैं इस पर इसलिए स्प्रे करता हूँ कि इसकी खुश्बू कम नहीं लेकिन अफसोज इस फूल की खुश्बू जिसमें मेरे प्यार की खुश्बू समाई है आपके सुन्दर नाथ तक पहुंशती नहीं अब मुझे कि खुश्बू जुश्बू जबाइं झाल झाल पूल तो बहुत है। पूल बहुत पसंद है मेरी माँ को भी फूल बहुत पसंद है ऐसे भी मेरी माँ पे मिलना चाहती है क्यों आप नेक संडे मेरे घर पे खाने पे आए लेकिन ये पास को मत बताई एक बास वैसे तो अच्छा हादी है लेकिन अच्छा अच्छा दल है अन्रोमेंटिक है ये जाए ये ज़िए ये ये फिर आउड़ लाए इस फाल में कुछ टेपर वड़े है अधिक है एक और वैसे तुम्हाद काम से बहुत हुश हूं लेकिन वेकार की बातों मैं आप आम वेस्ट मत की ठीगा अर्व सर्ण के ये बातों मैं अर्वाद की घु मत की बातों मैं एक रिक है ये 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 झाल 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 सुनो बेटी माच ज्यादा से ला परवा होते हैं अगर कोई दंग से उनकी परवा करे उन्हें संभाल ले तो वो दोस्क्या तुम्हारा हस्बन भी बन सकता है वैसे भी तुम जैसी खूब्सूरत लग्की को कोई बिल्कुल अच्छा नसिग्वारा ही पा सकता है अर्याँ आ अजया तुम हमेशा मुझे रहती हो कि लेकिना फिकर मत किजिए मैं खुदा कर आँगा यह जिदी रुमाल अपनी च्छी पगार में से पूरे च्छे लेकर आया है ति यह बात नो बताओ दिर तुम हमेशा मुझे जानती रहती हो कि मैं बहुती केरलेस हूं बलबकर भूं अपनी चीज़ों और ख्याल नहीं रखता आज आपने अपने नोमाल कहां खो दिया प्रश्चा आपने में बिला है जी हां मैं आपको ताइंच कहना चाहता हूं यह जाए लगवाई फिल्टाइश लाइन अपने ऊप्रवाई आपको दियाए लू नो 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 डिक्तिशिन से न प्लीज थाई थान आपने कभी लापरवाई बिला जी है दिख रहें यह जी है एक्जैक्ली समझ में नहीं आ रहा है कि यह लापरवाई कब छुतीगी देखी ना जैसे मेरे कैबिन को आपने अपना कैबिन समझ कर एक दम नीच अंक्लीन एन अप्रूडेट कर दिया थैंकी फार दिस लेकिन सर ज्यादा लापरवाई से आपको नुपसान हो सकता है आपके लापरवाई से कोई कीमती चीज़ गूंगे तो इतना बुरा होगा आपकी यादाश आपकी भूल रही है क्या आपको यादा गया कमाल जो चीज मेरे पास हो वो मैं कैसे भूल सकता हूं आप इस तरह क्या देख रही है मुझे मैं आपके दुमाल की बात कर रहा हूं जो आप यहां भूल गई थी यह लिए सुनिये सुना है इस बार आप बैडमिंटन मैच में हिस्सा ले रही हैं क्यों हम दोनों का मैश हो जाए कि अधिर ड्रबाट जो जाए और जीरो पर हारती है और आप ठेरे चांपियं यह आपको किसे बताए तरह को आपको किसे ने आपकोई जैनी रही है गुट मानिंग सेर अरे तुम यहां कैसे कमाल है मैं भी आपसे यही पूछने वाला था आप यहां क्या किसी से मैच करने आये हैं अभी एडिये मैच करने नहीं मैच खेलने आया हूं जेए छोपादार नोकर हूं बैड मिंटरं कर मैं आपका गुड मिंटरं ने चला हैं अप घथी ऍदले किया जा आप जैसे सुपर प्लेयर जब बैड मिंटरं खेलते हैं तो गुड मिंटरं हरता है सब्सक्राइब अब ने पोजिशन ले ले प्रीज लफ खोट राइट कोट कि मुझे के मलूं कि इद एक सेवा कोण करेंगा और सेवा सर्विस लेटिस फोस्त आप वाड आइडिया दिलिये चलिये अ है बच्छ तर्वेस वैल देन वैल देन आप तो प्यार का खेल यान लोगे में आरगे में यह तो चांटीन है दरसल हमारा दिल दखने के लिए हार गए हो याने आप दिल रखते हम तो दिल फेकते हैं क्यों में से रहेक्ट अपकादे के मताबिक हमारा दिल रखे और हमें चाइनिस खिलाई आप तो चाइनिस खाते नहीं है आप हो है एलर्जी हुआ है अच्छा यह रखिए इससे खेलिये अच्छा हुआ मैडम आप ने मुझे बुला लिया आज कल तो बैडमिंदरन के बहाने बड़े रेप शेप होते हैं और फूए आट साल की और तो हुआ है हुआ हुआ है करें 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 यह सब मेरे कबीन में यह गोबी का फूल क्यों रखा रहा है लोस तो वो गलाब का फूल उधर चला जाता है आज यह गोबी का फूल लाई हूं आप खुद भी खाईए और उन्हें भी खिलाईए अगर मुझे उनको वेज़िटेवल देनी है तो मैं गोबी का फूल क्यों दूंगा गाजर मूली दूंगा लौकी दूंगा ओयू जो देना है तो मुझे क्या है नजानिक कहां से चले आते हैं अंदर आओ अब 3-4-9 मैंने पूछा तुम्हें स्कॉर जाओ मेरे लिए फूल लेकर आओ वंसा फाइल से फूल गुलाब का फूल गुलाब का फूल तो लाल रंग का तुम्हारे गालो जैसा तिरा रंग तो काला है मेरे गालो जैसा यॉलो पांच प्रेंश्य को के अज मैं उसे अपन मैं तो आज पहली बार लाया हूँ देखिए आप मेरे रोज पूल आते हैं यह बात आप मान क्यों नहीं लेते हैं मैंने कौन समना किया है जी मैं रोजी लियाता हूँ आपको फूल अच्छे लगते हैं ना हाँ बहुत अच्छा आप अतने खुबसरोत फूल कहां से लाते आपे पूले ना कोई सुन देगा तो मैं किसी से नहीं डरता लेकिन मैं तो दरती हूं किससे बॉस से बॉस से बॉस से को आप एक काम कीजिये यह बूले ना यह मेरे बालों में लगा देजी हैं और अपने कवरों वापर के लिए अब आप तुम मुझे कब मिलोगी रात में रात में कहां सपनों में सपनों में बहुत ही अच्छी जगा चुनिये तुमने वह भी ये रावन बॉस भी नहीं होगा और मोटी फुलकी भी नहीं होगी सिर्फ तुम और मैं मिया कविन सार कमें बैठी ही मिस्टर कुमास थेंक यू बुझे आपसे कुछ जरूरी सवाल पूछना है मुझे तो कंपनी में दसान होगे काम करते हुए क्या फिर से मेरे इंटर्व्यू लेंगे जी हां ऐसा ही को समझिए आप बता सकते हैं के हिंदुस्तान भर में हमारे कितने ब्रांचे से पाइट थेस हम लोग एक नया ब्रांच खोल रहे हैं निकोबार आइलें में ओ बदाई हो बदाई हो जब से आपने सिस्टम कम्मुनिकेशन जॉइन किया कंपनी तो बढ़ती जारी थेंकियो आपको भी बदाई है मुझे क्यों सर क्यूंकि आपका भी प्रमोशन हो रहा है प्रमोशन मेरा सर थेंक यू एरिमस अल्राइट जहां नया ब्रांच खोल रहे हैं ना जी वहां पर आपको मैनेजर की पोस्ट भी जारी थेंक यू सो मट सर नहीं ब्रांच निकोबार ब्रांच में सर यानिके मुझे वहां जाना पड़ेगा वहां पर क्या है कि एक आपको गलब हो रही है सर मैं बिल्कुल रिस्पर्जबल नहीं हूं मैं सची बात करा है किसने का हमारे विसका समय दस बची का है पहले आप 11-12 तक आया करते हैं और आजकल फाले नोब जा आ जाते हैं वह भी घुलाब का फूल लेकर आपने था हमारे सिस्टम कम्मिनिकेश प्रिस्टम शुरू किया है लेकिन सर निकोबर तो बहुत दूर है सर कोई बात नहीं आपको तेर के नहीं जाना होगा और वहां पर भी खास मुश्किल नहीं होगी हाँ कुलाब का फूल नहीं मिलेगा लेकिन लड़किया मिलेगी आदम खोर कैनिबल मैं नीटर आप मुझ प्रिस्टम पर घ्टिस्टम शुरू अजीस आपिसमे चपराशी की नौगरी देदीचे लेकिन निकोबर मत भेजिय सर ने भेबरा जाओगा एक शर्ट पर नो ओमोर गॉलाब का फूल्वर को बोंकि यसर निकोबर मत बेंचे सर निकोबर मत बहुत बहुत बार जाओगा भीफोड्वी दीजिएजी कोبر मेरा पोबर मेरेव पोल लगणे कोुला पूला मनेरे मेरा फोल कोड़तो मतमें सै तो आगे लिखे वो टेक्सिमाब के साथ बाद नहीं कर रहा था बात बात सारी बाते कर रहे थे यही के मैं ये पिंक साडी में बहुत अच्छी रहती है तो ठीकी तो कह रहा था जी ओ वो व दिसे इंडेफेंस तू तू मैंक मिलें हैं का यह सब मर गए वह बहुत दूर ले गए दूर तक बलके वह मुझे अपने घर पर ले जाने वले थे अपने मां से मिलाने के लिए इस अफ्रोड उसकी माबा कोई नहीं है सब मर गए वो बोल अपने ले जाता है और उसके बाद इनसाफ का तराजू थेखा है जी हां तो तो बार ट्वार ट्वाइस वे वे तो पिर क्या कोट कोट अ इंडेफेंस तो ओट वाट इन रफेंस तो मार्क मिलन एंडेव निगा यह निगा यह ज़िखा यह ज़िखाएंस अ अपता है निगेंस यह ज़िखाएंस प्रोप्ट कर निगा है यह ज़िखाएंस अई आपको एक रिक्वेस्ट महनी पड़ीग यह ताज मैरी मानने आपके लिए अपके लिए स्पेशल खाना बनाता के बेजया है आपके माने जी बहुत अच्छा खाना बनातीया आप था यह यह बाती है वो किसी ने कुछा मेरे बारे में नहीं, किसी ने कुछा विप्राइब नहीं जब कुछा नहीं तो आप जरूर कहएगा मेरे मां की तरफ से और मेरी तरफ से यह पर स्पेशल रिखरस्ट है ए, I'm sending the letter, yes Jenny, take down this letter, come to the cabin immediately क्या खाना पसंद करेंगे आप यह पसंद करेंगे यह रिश्टन कैसा लगा आपको आज आपी से लगशी थी यह सर्ट वेजटेबल पलाओ एक दमालू एक मूली का पराथा और डाल प्राइए और सुनो एक करेली की सब्जी दी करेली की सब्जी मायनिस करेली के सब्जी आपको अमेरे टेस्ट काफी मिलता है और चांती है जब आपको मैंने पहली बार देखा क्हां वो इंटी में की समय उस दिन से बार-बार एक ही बात मेरे जहन में आ रही है कि मैंने पहले कहीं आपको देखा है और शायद सपने में यह भी तो हो सकता है कि आपने सशमुच मुझे कहीं देखा है और उसे सपने समझ कर भूल गया हूँ शायद लेकिन अब नहीं भूलूगा अहां तब फूड लुज गुड अरी यह क्या कर रही है आप तो लीजिए पहले आप बस यही तो खराबी हिंदू अब मेरी माँ को देख लीजिए पहले दुसरों को सर्फ करती है और फिर खुद खाती है यह कोई बात हुई और कौन-कौन है आपके धर में बस मैं ममी और डैरी बस क्यों है और भी कोई होना चाहिए है आपका मतलब में समझ गया नहीं नहीं ऐसे कोई बात नहीं है आम श दूकर में पूरानी बिवास को बोले नहीं कुछ भी नहीं भूला है पुरानी कुछ बात नहीं जो मैं जरूर बूलना चाहता हूं कर दो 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 कि याद है पहले अमें उटते बैठते जाकते सोते खाते पीते हमेशा सिती बजाया करता था लेकिन शादी के बाद सिती बजाना ही भूल गया अज फिर से बजी इसका मतलब है आज वो बहुत खुश है यहीं मौका है मैं उसे बहु को बिदा करानी की बात करती हूं हुँ बेपे जी मा आज तुम्हें खुश देखकर मैं बहुत खुश हूं इसी खुशी के मौके पर ने कुछ कहना चाहिए अजये अजये के अजये को बिदा कराना आए अगर आपको याद है तो इसमें मेरा कोई कर ने कुशन तो तेरे बाप कभी नहीं है कि पिछली जिंदीगी उसे याद है अगर आपकी यादधार्स अच्छी है तो मैं क्या करूं अजये जब ना जवान दो साल बाद सिती बजाया है समझे लो कोई नहीं सिती बजी है अजये पर आप आप इसने पास भूकर भी शर्मारी लेए लुकर करें लुकर करें लुकरा आपको क्याद़ अजये तो इसके लिए वात तुमारी यहाँ के लिए आपकें लिए वारा हाथ किटना ठंडा है कि वारा हथ कितना थंडा है जो वो मुनमा चर्गसा है दुनिया की नजरों से छुपू के मिले दुनिया की नजरों से छुपू के मिले लगता है तद दुपू इसे इतन ने दुनिया की नजरों से छुपू के मिले लगता है दर कोई देख न ले थोड़ा थोड़ा डर थोड़ा प्यार का नशा थोड़ा थोड़ा डर थोड़ा प्यार का नशा थोड़ी थोड़ी मिलने का और के मज़ा दुनिया की नजरों से छुपू के मिले लगता ही जग कोई देख न ले कोई जाने ना मेरा नो में कोई जाने ना विरानों में सहमी नजर ढरी ढरी ये अदा सहमी नजर ढरी ढरी ये अदा थोड़ी थोड़ी मिलने का होज मजा दुनिया की नजरां से छुखुके मिले लगता है गर कोई देख न ले ये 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 आदो प्यासर बुजा। दुनिया की नजरों थे जुख के मिले। लगता है दर कोई देख न ले। प्यासे दो दुन जाए भी कहा। दिल बालों के दुश्मन है ये सारे दुनिया। प्यासे दो दुन जाए भी कहा। दिल बालों के दुश्मन है ये सारे दुनिया। छुख के भी तो ना ये प्यार छुपा। सुड़ी सुड़ी मिलने में मिलना क्या मता। दुनिया की नजरों के चुख के मिले। लगता है गर कोई देख न ले। मिलना है तो खुले के मिल जा। प्यार किया तो दुनिया कदर च्या। दुनिया की नजरों से छुपके मिले, लगता है दर कोई देखना ले दुनिया की नजरों से छुपके मिले, लगता है दर कोई देखना ले दुनिया की नजरों से छुपके मिले, लगता है दर कोई देखना ले दुनिया की नजरों से छुपके मिले अजय को है कि अजय को अजय को है कि मैंने तुम्हें हजार बार का तुम रॉंग एंटी करती हो अजय कोई का तुम राप उप्र लिए कोई आया मैंने उसे का रिस्प्शन में बैठो तो उसने का नए मैं कबीन में बैठोंगा कहता आपका शिर्दार है तरह को तुम को अश्रौ और इस्प्रोव कोटोफारी ने से जब बहुत को अ ताप्रो कोड़ो पायरे इस सांप सांप साव स्रावन समय तष्टो आप अअ हुआ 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 है नमस्तर जी अब तो बताई है कि हमाले ना होता तो क्या होता मेरा सार होता है अधिक अधिक तब खराब है चरदी हो गई तो फिर आप चला को रहें जी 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 जाजी निकाल कर ठेक दो अच्छा जी जी तेखिया ने कितनी उमीद से आपके पास आए था तो ज़िए आपके आउंगा बैठोंगा घेर सारी बाते कर दुआ थंदा पिऊंगा गरम पिऊंगा लेकिन कोई बात नहीं दी अब मैं जाके यह तस्वीर आपके घरवालों को दिखा दूंगा हाई भाडी मुद नेगेटिव मेरे पास है तूं क्या समझते हो तुम इस पोड़ेग्राब से मिस्स चौधरी एक जबर्दस खबर है अच्छा क्या है वक्त आने पे बताऊंगा लेकिन किसके दारे में हमारे डिरेक्टर मिस्टर आमी चौधरी के बारे में लेकिन वक्त आने पे बताऊंगा यह क्या हुआ आपके तबी ठीक नहीं है आपको तो बहुत तेज बुखार है यह बैग लेग लेग लेकिन लेकिन सब काम पांग करेगा मैं करूंगी न है ठीक है अगर पूब्लम होगा तो मुझे घर में फोन कर दीना चला हुआ है अगर आपके लेड़की कौन ही तो मैं आपको पूछने आया कहीं आपने जिरा जी की दूसरी शादी तो नहीं कर दें तो नहीं कर दें तो मेरे हो तुम चाचीनी समुंदर में दोनों तोता मैना की तरह भुदक भुदक कर काना का रहे थी और मुखणा था पुनिया की नजरों से छिपके मिले लगता है कोई मेरे पेटे पर लांचन लगाते हुए शर्म आनी चाहिए तुम इत्र दिन के बाद आये हो यह नहीं पूछूँगा तुम कैसे हो कब आये हो मैं सब यह जाना चाहता हूं यह क्या बत्तमीजी है आप पूछेंगे नहीं और मैं आपको बताऊंगा भी नहीं कि फिन हाल मैं मैं यह बत्तमीजी नहीं है अपनी तमीज का सुबूत देनी के लिए मैंने इस प्तमीजी की तस्वीर घी है यह तो अपना मित है लड़की कौन यह जिरा जी की प्रवेट सेकेटरी है मिस मालती चोधरी तुम्हें कैसे बालो कि मैं जिरा जी के आफिस किया था मगर उनों नियुक्त विए भख्राइब में परचाने से निकाल दिया और बिना चाहिए आप आप उसे थके नहीं मारे और ना मैं उसे थके मारे कर से निकाल देता भूझा की अजय पताओ पाल पिखने रहते हैं घाल फूके रहते हैं आखे पटी पटी एक तूंदूर की टिपी आले सारे काम में फूंके रहती हैं और कैतेरे दियो मां वह मुझे छोड़ कर क्यूँ चले गए वहाएंगे ना मुझे अपनाएंगे ना अना ना ना रों कि रोंत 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 वो क्या उसका 12 कार करेगा अब वो जो कथे का बच्चा है ना अमिद जिसका नाम है मैं उससे तेख रहूँगा उसका क्या मुहबद पर कर्फिव ओर नहीं लगा दिया तो मैं श्रीमती चौधरी का पती नहीं हूँ जाओ अपनी चासुसी चालू रखो और अगर उल्जी सीधी कुछ नजर आए तो फ आपी बचा सकते हैं वर्राजी राणी तो फूए एक ओटेट कर रहां के नहीं है अब चलता हो जाए तो आपको अपिस आने के क्या जरूती हां आप इस नहीं आता डर्लिंग तो तुमसे मुलाकात कैसे होती और सुनो जब तक मैं ऑफिस ना जाओ ना तुमें भी जाने को आप जो अब क्या हूँ अब क्या होगा या अब क्या अब क्या होगा है शादी क्या अधर मालती से प्याइब करता है तो जरूर शादी करने की कोशिश करेंगा तो आपको चोड़ने को यह दिखाए देता है मुझे भी चेश्मे के बगर कुछ दिखाई ने देता लेकिन मैं दावे के साथ कह सकती हूँ यह वो ही चुड़ेल है अरवेजे क्या हो गया तो है तो तेज बुखार है चलो जल्दी लेट जाओ चलो लेट जाओ कि लेकिन मां डॉक्तर को बुलाए है लो तब ज्यादा खराब लग रही है हां बैटे अमें वो लड़की कौन थी वो वो मेरे सब्सक्राइट थी तब ठीक नहीं तो उसने करा कि मैं आपको घठोड़कर आती हूं ठीक तो हमें फोन क्या होता हम चले आते तुम्हें लेने के लिए नमस्ते सब तब चावि क्यों भी है लड़की कौन थी वो का दीरों कि यह थी आए की महतซीके सब म możliुडं extremes चौशे शाल की प्राइवेट का तो उपके डिड. Nah ना को जोनों गाली में क्या बात कर रहे थे थी पहला प्रिए जिट सब्सक्राइब अपने आखों से तो नहीं देखा लेकिन गाड़ी के सीसे वे से देखा जब कर सम् Sophia अब को ऊजब को करते रहे है और बीच वीच में साव को बुखार चढ़ता रहा Barcelutあの कोlioर तो स्रुम होत रहे हुशेँ नशती आप मेंस प्रक्रा कई करने में मध्य मिठी साप कर ता औरeton तुम्हारे बेटे में उस लड़की को तुम्हारे बेटे में सबसे बड़ा सवाल यह है तुमने उल्लू के पठ्थे शिचे में से यह देखा क्यों चलोगी इसी वक्त मुझे दफ्दा लेक्तर देखता हो दूई बार मीथी इसक्यूज में सर आप कौन आप कौन मैं कुमार चैटर जी स कंपणी का चीफ अगाउंटन जी मैं सदाना चाधरी घ्रादान चाधरी याने बास के बाबा नमस्कार कहीए अब आपनी कैबिन में बैठी होगी आई मुझे लगता हो किसी काम से बाहर गई है आप बैठी आप बैठी है आई बैठी आप भी जी आप से कुछ पूछना है आप पूछे मध मैं ही आपको बता दूँगा गए सारे शब्स को पूछे बगार मैं आपके बेटे के लाव सोणी के बारे में बता दिया अब जब से शुरून इस लड़की ने मेरे अमीट को फसाया जा उसने पहले भी किसी के साथ यहां तो तक अन्याजी आपको गलत स्थाइमि हुई है अज़सी नहीं है वह तो उसे बहुत त्यार करती थे लेकिन आपके बेटे अमीट ने मुझे अंदामान निकुबार आइल काला पानी तो मैं मालती चौधरी को दूँगा जी इसे चैने जी आपको जानका खुशी होगी कभी-कभी औरतों की चम कर पिटाई करने को मैं बुरा नहीं समझता ठीक है ना दस इन मामलों में लड़कों की घलती हो चाहिए उन्हीं की पिटाई होनी चाहिए आपने सही फर पाज ने आई, मैं इसको चीना मुश्किल कर दूँगा आखिर तुस तराजे से क्या तोल रहा है? वक्त की नजाकत को तोल रहा हूं दिपुश तो मेरी बात तुसल? आज मेरी सासों से सुची, ओफिस के दे जो कुछ मैंने सुना, उससे मुझे लगता है कि वो अपने बाहो के लिए तड़प रहे है मुझे तो कुछ अच्छा नहीं लग रहा है शेकांत, तो ही मुझे बता आखर उन बेकसरों को सजा देने से क्या फाइदा? आप बिल्कुल सही फर्मा रहे हैं जिदी बटाइडोंट अगरी विद्यू क्या मतलब? मतलब यह कि अगर आप जिरा जी की प्राविट सेक्टरी ना भी होती तो फिर कोई और होती और फिर वह जो भी होती उसके प्यार का पल्ला फारी होता एक एस जीदी आज पल्ला आपके लिए फारी है क्योंकि जीरा जी आपके पल्ले पड़ चुकी वरना अब तक तो किसी और ने उन्हें अपने पल्लू से बांद लिया होता यह जीदी अब चलने दिए अभी तो बहुत दिन बाकी बहुत राते बाकी और बहुत बाते बाकी अगरे कि अगरे कि अगरे लेकर जा रहे हैं कहां जा रहे हैं निर्म लगां चंदिर्पूर हां निर्म लगां तुम्हीं दर्ससे चुटी ले लिए हमारे साथ चलो तो क्यों बगू को बिदा कराने कि अचानव प्रोग्रों केसे बन गया अचानक नहीं बहुत कुछ देखने को मिला बहुत कुछ सुनने को मिला उसके बाद ये प्रोग्रेम बना तो ठीक है आप लोग अपने प्रोग्रम में जाए मुझे ऑफिस जाना है वह हिसाब किताब की चेकिंग में कली कर आया हूं लूंता है तो हम ही चलते हैं घोड़ो पारी में तो हम यहें चलते हैं को अ कब देख़ो बहु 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 पाहु मल्दी, मल्दी, यह क्या? छोड़ो ना, मैं तुमसे शाजी करना चाहता हूँ, क्या? अभी, इस विए और अजी, लेकिन मुझे मेरे ममी यादी से परमिशन लेना पड़ेगा, तो ले लो ना, मुझे उनसे मिलवा दो ना, मैं पदा नी, साब गडबड हो रहा है, गडबड मैं और इंदुजार नहीं कर सकता, I can't wait anymore, क्या तुम अपनी ममी यादी का आश्रीवाद नहीं लोगे? मेरे? ने, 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 तुम्हाने ममी यादी का आश्रीवाद चलेगा, बोलो ना, कब मिलाती हूं उनसे? ममी यादी, ममी यादी को तो ढूनना पड़ेगा, मेरा बतल सर, आपने के राज्स आफिस में विताई, ये लुंगी और ये फूर्ता सर, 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 तो मतलब ये कि तुम्हारे सास हसूर, तुम्हारी विदाई कराने के लिए गउ जा रहे, और जीजा जी तुम्हारे मन घरंत मावाब से मिलने के लिए यहाँ आ रहे, अब क्या होगा, एक तो एक, अगर दो-दो भांडे एक साथ भूट गये, तो कर लिए लाज। आप दो सनबालो और तुम आप्तिंग को दिए गरेट करते हो तुम्हारे और भांड मावाला मोर्चा में सम्भालता हूँ, बोलो ग्या खाल ह संबालता हूँ, वह सब बुछ ठीक है, लेकि मै नकली मम्मी कहां से लाँगी अरे दीदी हर मुश्किल का हल होता है इतने बड़े शहर में जब हर चीज कराये पे मिलती है तो क्या नकली माबाप नहीं मिल सकते है हाँ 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 आई यह ना को नहीं पाइड में शोड काली यह ना कि अपे पहल के शोड़ कामीन हो शोड़ी अठीड टींट टींटे है तरला तो कमाल भी जए कांचि ब ए우 तमे कांच अब भूलतने समझ पने के कि नितो हमारे मदेटी का ने यही मेरे ममी घड़ी है ने मेरी ममी गुजराती है ना गज्राती में डैडी को भाए बोलते है आस तो मुज़ाती हो हाँ ने निए डयाडी बंदाली है पुझ कॉंबिच्वत कॉंडिनेशन दी बाँ यहां बेट रहु यहां बेट वह वा गुद बॉनिंग इवनीं आविन्टीके ठीके ठीके हमारी लडकी ने जैसे बताया था बिलकुल वैसा ही है लेकिन हमारी चोकरी कुछ कम है क्या गोरी सुंदर बरी बरी आखे तिलकल राज कुमारी जैसे है अप में खास बात क्या है आपको मालूम है हमारे होने वाले जवाइं की मुछे शामदार मुछे असली है ने जिहां असली है बिलकुल आपकी तरह है एकदम असली है मेरी तो क्योंकि मेरी वाइफ को मुछे बहुत पसंद है पेश्या मुछ होने से आदमी मर्द लगता है कांटी बाए का मुछ था इसके बाद के हमने उसको पसंद किया और उसके साथ शादी बनाए अभी और मैरा भी मौझ है हमारा चोकर तुमको पसंद किया हम तुमको हमारा चोकर देगा तो सुमत्तुम्धारी विडराबर निभागा ना बिलकुल बाइन्य मेंक बैलेंबस कितना है लाइन या था relationships क्यों जिम्म्मेदारी का सवाल है खाली मूछों से काम नहीं चले गा तो ज एक लाग कि क्या मतलब नहीं नहीं लेगा अरे लेगा क्या तुमको हमको एक लाग रुपया देना पाने गा हां हुँ हम को देना पड़ेगा हाँ दहज में दहज बगर तो शादी हो नहीं सकती सब्सक्राइब करने में क्या हमने खोन पसीना एक नहीं किया और तुम शादी करके अपना घर उजारा करेगी और हमारा घर अंधे रहने रहेगा एक लाग एक लाग या पचास हुजार कैश और बीस तोला सोना देना हो तो दो वरना दर्वाजा खुला है हमारी लड़की के लिए रादे शाम जुन जुन वाला का लड़का दो लात रुपया देने के लिए सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे पता है लेकिन तुम से ज्यादा मुझे अच्छी तरह पता है तुम से ज्यादा मुझे अच्छी तरह पता है क्योंकि मैं खुद एक औरत हूं और मैं जानती हूं कि इस दहज के रोग से हम किस तरह बरबाद होते हैं हमारे माबाप से चूस-चूस के दहज लिया जाता है और फिर शुरू होता है उस हाल में हम पर आत्या चाहा है और यह सब चीज किस लिए कि तुम मर्दों के लिए ह हम औरते कमजोर हैं हल्पलिस है पारसाइट है लेकिन यह सरा सर गलतानी है हम दिखा देंगे हम दिखा देंगे कि हम औरते कमजोर नहीं है पारसाइट नहीं है हल्पलिस नहीं है विमिन्स लेट जिंदाबाद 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 जि मुझे इजाज़त दीजिए मैं सोच के बताता हूँ कहा मलती डालिंग डालिंग मेरी बात सुनो ना मेरी ममी डारी की बातों का बुरा मत मानना प्लीज बुरा नहीं बानना तुम्हाने जो पिताजे ना थे ने पैसों के मामल में ना अजबाला ऐ सब्सक्रंव करें स्सक्सक्रेण के बातों का मेंhta लेक्स मेरेक्ष लिए टेह सकता हैं तो सबखिक्छ साथ सब्क हิंगे लेकिन मुझ से सबबागने कि तुम्हीए मिर नहीं कष़ोर करो लग देखो इस दुन्या में मेरे सब्सक्राइब थी लोग我知道 तो मेरे लिए इतना भी कर सकते Summa da कुरों गर प्रती करमें जोगर प्लाय का के जंच दो आप अगा में अगा में अ करना कहा है आप लोगों का कैसे आना हुआ ए मासरि यह यहां चले गई क्या बटाऊं चोधरी व्रह उस हाथन से के बाद माधूरी और माधूरी की मा यह इस होाएं चोड़कर हमेशा को यह pastor हमेशा की लिए डिक र包 कि इतनी शरमेंदगी उठाने के बार उन्होंने यह गाँ छोड़ दिया बहन लोहे के ताले खुल सकते हैं, लेकिन गलत बातों के ताले कभी नहीं खुलते हैं, कभी नहीं खुलते हैं लोजी आवे, हावे ऐगा इस विकाद कौम सा नया अनातक खेल रहा है, सम्धी दर्वाजे से आकर लौटे वा एक बार तुम्हारे सम्धी अपने बेटे की मरजी से आकर लौटे थे, आज वो तुम्हारे बेटे की मरजी से लौटे हैं चलो अंदर माहा है है आज है कि में अपी को ढूंड रहा था यह निज्य फूरों का गुलदर्स्त बात क्या है तो माता रोस्तों पूल लाते थे आज अंदर वाले ने जो बूल खिलाया है उसके लिए गुलदर्स्ता के हगदार है उपर से आपको बदाई हो मुबारक बाद तो मुबारत बाद किस लिए अभी बदाता हूँ अमीद जी हार गया, मैं जीद गया और आप आजाद हो गई क्यों, पहले क्या मैं खायद में थी? हाँ, कुछ आज़ा ही है, मैं बदाता हूँ, बैठे, बैठे क्यों, बोले अमीद साम, आपको अपने प्यार मुहबत की जेल में खायद करके, शादी का ताला लगाके, एश करना चाते थे, लेकिन उनका ये प्रोग्राम फ्लॉप हो गया, मुझे क्यों? क्यों? क्योंकि वो अल्रेडी शादी शुदा है, उसका साला इस अमीद साले को मिलने आया था, वो शादी शुदा है और गाउं की गवारन को बिना तलाग दिये, आपको भता रहा है, मिस मालती, आप आजाद होगे, मैं आजाद होगया, और हमारा वो प्यार जो थोड़ा-थोड आप देखी गया के जनता कैसे उसे जूत होगा हार पैना की, मैं आप मुझ पर की नाराज हो रही है, अगर आपको नाराज होना है तो उस नटव नाराज पर होई है, जिसलिए आपको तो लो यह, हा रहा होगा हो हाँ, मैंडम, एस्क्यूज में, इस्क्यूज मी, दीरी, यह लगी चलने थीजिए अभी तो बहुत दिन बाकी है, बहुत रातें बाकी है, और बहुत बातें बाकी है वो क्या थे और हमने उन्हें क्या समझ लिया पच्छर के भुचब करते देवता समझ लिया वो क्या थे और हमने उन्हें क्या समझ लिया वो क्या थे और हमने उन्हें क्या समझ लिया उनका तो दिल से यो ही खेल ना था चंद रोज उनका तो दिल से यो ही खेल ना था चंद रोज हमने तो अमर का रिष्टा समझ लिया वो क्या थे और हमने उने क्या समझ लिया वो क्या थे और हमने उने क्या समझ लिया हमने चुना सा चहरा ये दिल से ये किताब है हमने सुना सा चहरा ये दिल से ये किताब है मतलब हरे दिल से का उनका समझ लिया वो क्या थे और हमने उने क्या समझ लिया वो क्या थे और हमने उन्हें क्या समझ लिया सब कुछ लुटा के दिल को ये रुतवाईया मिली सब कुछ लुटा के दिल को ये रुतवाईया मिली हमने इन्हें विजार का जोपा समझ लिया वो क्या थे और हमने उन्हें क्या समझ लिया पच्छर के भुच को के दे बता समझ लिया हमने उन्हें क्या समझ लिया हमने उन्हें क्या समझ लिया अरे जीजाजी उठीए ना लो भई आराम कर रहा हूं मेरे बेठी ने तुम्हें लेटा जीजाजी आज करवा चौथे दीदी पैर चुएंगी आज करवा चौथे साल में एक ही मौका मिलता है पैर चुलवाने का उधो नहाओ पूतो फरो अरे वही एक पूतो कांटा बन जया है आज करवा चौथे माधुरी आज घर में होती तो हम तीनों एक साथ हम मंदेश जा रहे हैं क्या हूं और दो मांगो कि अगले करवा चावत पसर साथ हूं साथी तुमने मेरे पहने चुए चीजा जी आज खोली नहीं करवा चौथ है वो तो यहां है नहीं अब बंदेश जाकर अपने पती की फोटो के पैट चुलूँगी चलो दीजी थनिया भारत रर्ष पती नहीं तो पती के फोटो कि अब देखो कि अब देखो कि अब देखो कि अब तो तो तुम चेश्मा क्यों नहीं लगाती हो तो चाहें वहां एक लड़की खड़ी है उसके हाथ में अमीद का फोटो है कि अब गारे कि अब जाए इसके लगता है कहीं यह वही लड़की तो नहीं जिसके साथ आमें की प्रेम बिला चल रही है मुझे तो डर है अब इतने उसके साथ चुक्चा आप शादी न कर लिए ऐसा ही होगा वह नहीं चुड़े करवाचो के दिनी हम क्या करेंगे है हाँ दीवी चलो मेरे साथ मैं अर्स सबब सिखाती हूँ माजी मादुरी तुम तुम बंबई का बाई मुझे ख़बर तक नहीं की कहां हो जैसी हो मांजी आपके आशिवास से जहां भी हूँ अच्छी हूँ सुरस्पती यह है मादुरी हमारे बहुरानी तेखा पती ने इसकी विदह较ज नहीं कर आई लेकिन करवाचोगे सै cultivated कि पुजा कर रही है मादूरी यह मेरे छोटी बहन है सरस्वती रणाम मौती शुखिरा मैं कितने बदनसीब हूँ और कितना नालाइक है हमारे बेटा इस चांड जैसी बहु को छोड़कर शेहरती लड़कियों के पीछे भटक रहा है हाँ बहु है तो बड़ी शर्म की बात लेकिन तुम्हें बताना बहुत जरूरी है अमित अपने ऑफिस की किसी सेक्रेटरी के चंगल में फंस गया है यहां तुम उसके लिए पत्नी धर्म निवा रही हो और उधर वो पापी किसी कलंकनी के जाल में फंस गया है यह तो सर्वन सब्सक्राइब करें तुम्हारे हाथ जोड़ती हूं अमित को इस बर्बाद इससे बचा लो माजी माजी आप बिलकुए घबराएए मत भगवान की तरह से सब ठीक है जिस लड़की में आपके लड़के को अपनी जान में पसा है वो लड़की कोई और नहीं है मैं हो मतलब आमित की प्रावेट सेक्रेकरी मालती चोदिवी तून हो हाँ माजी मैं ही माधूरी हूई और मैं ही मालती हूई लेकिन ये चमदकार हुआ कैसे नारी की लगन और शर्धा का चमदकार है मांजी मैंने फैसला किया था कि अगर मुझे में शक्ती है तो मेरा संदूर एक दिम खुद बखुद आकर मेरी मांग में लग जाएगा और आपके आशिवाद से ऐसा ही हुआ ससुल जी और आप मुझे प्यार करते हैं इस बात का तो मुझे पता था लेकिन क्या मेरे पती मुझे वापस रिकार करेंगे इस बात का मुझे बहुद दर लगता था मांजी बस अब यह सुब बहुत हो गया मुझे अपने घर ले चलिए मांजी नहीं बहूँ आप भी खेल और तुम्हारे पती को भी सजा मिलनी है और बेरे पती को भी तोरे सबसुची जिन्दगी मर्मजाग करते रहें यहां तक कि हम सब की जिन्दगी घद्धा मजाग बन दी और मेरा बेटा बेटा बेवकुफी के चस्में से अकल की तलाज करता रहा है नहीं माधुरी व लड़ कर दो और भी पाहिए्ग गार्वावे लड़ता है हूँ लगता है बाप बेटी की खामोश महावारत आभी तक चल रही है क्यों आता ही अपनी प्योगफी का पिटादा खोल दिया हां हां आकलमन तो सिर्फ तुम लोग हो अब सब पता चलेगा यार तुम कैसी बीवी हो जब देखो तब जले पर निमख चरख कि रहती हो अरे जाओ जैसे कर तुम लोगों को नमक के समंदर में डाल देना चाहिए अलो हलो किना स्ट्र आमिच चादरी आप काम लोल रही है मैं उनकी प्रावज सेकेटरी मिस मालती चादरी बोल रही है मालती चादरी अच्छा तु यह वह चुडेल है जो हमेद की हिजद लूटने की जोड़नी की सोच रही हूं और जोड़नी की सोच रही हूं और आप तोड़नी की बात करें हैं अगर तुने आख उठाकर मेरे अमिच को देखा तो मैं किराय के जलादों से तरह सौच उपने करवा दूंगा है थोड़नी की आप बड़े जूते से शुची हो फिर शुची क्या मतने तरह तरह किया थी अब ट्रहा प्रेंगा अमित्मा चुका है नो जादिक नो यहीं के लिंगे अजय मैं बोलता हूं यह कॉस्ट करेक्शन है टेलीफोर नग दे हाँ सुठनी क्या कह रही थी तू हाई मुझे तुस्थ एक ही बात कहनी है सेसुजी कि प्यार अंध्या होता है तुम्हे बिल्कु छीखा अबे ठीक के बच्चे तुझे शर्म नहीं आती नगली बहूर असली सेसुजी की बात सुनते हुए बोलक्त हाँ भूतनी क्या कह रहे थी प्यार अंदा होता है अंदा होता होगा लेकिन हम अंदे नहीं है अगर कोई बादार हो औरत आख उठाके मेरे बेटे को देखेगी तो मैं उसकी आख रिकाल लूँगा अरे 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 आप क्यों तक्लीव करते हैं सेसुजीज आप हुकम दीजिए अगर मैंने सचा प्यार किया है तो मैं अपने डौनो आखे निकाल के एक प्रेट में सचा के आपके पास पिजवा दूगी एगे अज़ आख आपके बजवा देना ना, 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 दालिंग, ऐसा मत करना मेरे दुनिया में बिलकुल अंदेरा हो जाएगा फ्लीज, फ्लीज, SHUT UP फ्लीज, हम बहुत जल्दी गाउं से अपनी बहू को लाकर तुछे ब्यूटी कॉंपेटिशन करवाएगा तू जरा ठैल या सॉरी मैने ठैल सकती ले आये आप अपनी गाउं की गवारन को अगर मैने उसकी मांग से सिंदूर लिखारकर सिंदूर पत्शाज़िए मांग में नहीं लगा लिया तो मेरा नम भी मांव पी चहोड़रिणाई हाँ तू नहीं यटmat तू नहीं यवड़़ह हुआ है तुम सोरे हो की जाग रहा हो अरे याना खुद को Belo मैं समझ गया है तो तुम्हारे पिता जी मुझे स्विकार नहीं करेंगे तेखो मलती मुझे आखनी मुखा देदो मैं किसी भी तरह उन्हें समझा दूगा मलती तुम मुझे प्यार करती हो ना कि दिलो जान से साथा और मलती अगर तुम्हारे मापा का मांगा अदेज अगर में नहीं ला पाया तो तब भी तुम मुझे प्यार करती रहोगी ना कि यह भी कोई पूछनी की बात है तो फिर बास बास खतम हो गई अनो रेस्टार के आपिस में जाकर वह लव मैरिश करते हैं और मेरी ममी गवाई देगी और मैं तुम्हारे ममी डैडी को लिग कर दे दूँगा कि मेरी तंग का मैसे आधी राकम उंको तप्तव मिलते तो परसो चार बजे रिजिटर के ओफिस में हां आओगी न हुआ है ओके आमित लेकिन याद रखना यह हमारी तुम्हारी तेम कहानी का आखरी सील होगा दी एंड दी एंड अरे सुनो वसब हो गया तुम यहां पैठे क्या करें हो देखती नहीं यह अखबार है खबर पढ़ रहा हूं खबरे पढ़नी है तो कल के अखबार में पढ़ना तुम्हारे बेटे आमित का नाम पहले पढ़ने पढ़ने वाला है जो उसे कोई राश्ट्री पुरसकार मिल अनार करीब ने वाला है वो बेटा से बिती हो गया उसका सेक्स ही हो गया अरे नहीं रे बाबा आमित आत्म हच्टा करने जा रहा है अनार कली स्टाइल में यानि के अपने आपको जिंदा दफन करने जा रहा है उसकी यह मजाल प्यार के नाम पुर्बान होने जा रहा हूं हाँ पीटा तुम सचमुचक महान काम करने जा रहे हो हमारा घराना अमर हो जाएगा लेकिन इस जिवार में चुना जाना ये ठर्ट लास तरीका है को एक्षा जरिया तो निकाला होता है नाई मैं अपने आपको जिन्दा तुमा दूँगा ये कुछ आखनी इते आपके सामने पड़ी है मेरे एक इशारे पर ये तुन दी जाएंगी और मेरी जिन्दी की कालास्ता हमेशा चलिए बंद हो जाएगा ये मेरे बनने वाले प्यारे बेटे एक आखरी मौका दो और ये सुनिए अपने बेटे के हत्या मत दीजिए मैंने जिन्दगी में हर आनंद उठाया है लेकिन हत्या करने का आनंद नहीं उठाया इसे कहते हैं स्वर की आनंद चलो शम्शान खाट चलने की तयारी करें क्या आप पापे साथ है कि अधिकार पूरे बीस तोले ही समझ गये ना समझ गया समझ गया समझ गया चाथी आप दिब्कुल से करमत कीजिए इसमारा शिकार आ रहे हैं भागो तरह आया है जान देने वाले मैं भी बाप नहीं हूँ हितलर हूँ कल मरते हो तो आज ही मरो परिजिए वी कि दुष्मने के लिए आट बशाने के लिए झोडी में शोना रका है मिसस्चाथ्रे मिसस्चाथ्रे पृट्रे गया दो डोड़ी का नहीं कि वीडा रख पतना आए मिससचाथ्रे उसे जिद्सक्रांट कि या बख रहो जिंदगी में पहली बार मुझे फर्माने का मुखा मिला इसलिए मैं पक्त नहीं राव मैं फर्मा रहा हूं मैं अपना वदा पुरा किया अब अपना वदा पुरा कीचिया अब आप एक छूटे और मतकार इंसान है काश की यह थपर तुमने मुझे उस वक्त बारा होता है जब मैंने बीस तोले की मजाग की थी आज यह 16 दिखाकर तुमने मुझे 20,000 था परवारे हैं मैंने मजाग किया था मजाग मेरे बेते अमित जिसे काव की लड़कियों से नफरत है उसने इस मजाग के बैराचेक को कैश कर दिया मुझे कुछ नहीं चाहिए मेरे पास सब कुछ है आव आव मेरे साथ लुए इस जुए आव तो यह देखो यह देखो सेवर आव यह देखो रुपे है आव तो डाको कि जमाने में बैए एकलाता लक्षमी पती हूं जो चार पांच लग कैसे शकता है हमें घर में सब किसका है मेरे बेटे का मेरी बहु का बहु राणी का इसकर की असली संपदा सची शांती सुख मेरी बहु है मुझे सिर्फ बहु चाहिए और कुछ नहीं चाहिए अरे सुनते हो गजब हो गया माधूरी चिठी आई है बहुत यह शुब समाचार है पढ़ो जोब आप पूछने की कोई सिरुरत नहीं वही तुम पूछ कियो और नारी को भैड़ बकरी पैर की जूती और विकाव की समझने वालों को नमस्का कि बीस तोले सोना बीजवा रही हूं इससे शहर लगा कर सब लोग चाटो मैं आज की नारी हूं अपने पढ़ों पर खड़ी हो रही हूं अपने फैसले खुद कर रही हूं और मेरा आखरी फैसला यह है कि चूले में जाए ऐसा थिकला स्पती और भाड में जाए नाल्ची सुसरा मैं तो बिना तलाक से दूसरी शादी पर रही हूं आपके सव्भाव के शानी मादू जी कि मैं कि एसा नहीं हो सकता इसा और निदूगा शीकान तुछ फूशी कर लोंगा शीकान आजा हो जोडता हूं तुवारे पहर पढ़ता हूं चादरी साथ आप पढ़ी पाप में डाल रहे हैं आपी तो मैं हूं शीकान अबी एक तरह कि अब तुम ही मेरी मदद कर सकते हो श्रीकांच मैं भखवान की सौगन खाकर कहता हूं जिन्दगी में अब कभी मज़ाख नहीं करूंगा जाचा जी मुझे मुहाब कर दीजिए मैंने आपके दिल को बहुत दुखाया है अब आपका दुख मुझे देखा नहीं जाता है जाचा जी कल दिपावली के दिये तब चलेंगे जब आपकी बहुरानी इस खर में आजाएगी मैं आपके चर्णों के सवरं का जिए कहता हूं पर पर बहुता है झाल झाल तो फिकर मत कर वह सज्ड़े होगी शर्मा रही होगी यह बारत वली शादी नहीं है रजिस्त वाली शादी लेकिन है संको शर्म तो वोही रहते हैं ना परमाज शर्म मी कही आज की तारिक ना निकल जाए मुझे बबबबबबा टेंशन हो रही है मेरा दिल गहरा है वो करता नहीं मैं यहां किसी को पता नहीं कि तुम्हारी शादी पहले भी ऊचुकी है अश्टमाद क्या कर रही हो कि मेरी बायान तुफान में किदर फड़क रही है लगता है को बहुत बहुत कर गड़ने वाली है पेटा शुप गड़ी में ऐसे शुबाते नहीं करते हैं वो देखो आ गई बुबटे खऴका शुबटे अलक्भी तुम्हारी तुम्हारी वो तुम्हारी томड़स। काम चल्व किल तो कि अधे लिए अकुल मेरा है असंदूर तो यहीं माल्टी है को तुम्हारी यह शादी से पहले ने कर बाद चैनल को पुर्ण मदाड है तो मेरा heart attack काँगी हाट इटक तो आपको उसी दिन हो जाना चाहिए था जिस दिन आपने गाउं के भूली भाली लड़की को सिंदूर लग जाने के बाद बिलगतावा छोड़कर चलियाए थी अगर आपके पास दिल नाम की कोई चीज होती तो अक्याक उसी दिन हो जाता जिस दिन आपने मुझसे अपने शादी की बात चुपा कर मुझसे इश्क कर जाया अमीत है बहु को तो पिछली सब बाते मालूम है अब क्या होगा चुप रहो चुप चुप माजी आप कैसी माँ है एक बहु के जिन्दा होती हुए अपने बेटे के दूसरी शादी में कभाई देने आई हैं आप क्या बताओं बहु अपने बेटे के मोहबत में अंधी हो गई हूँ मिस्टर आमित चौधरी नाटक आपने और रचाय ना तक मैंने भी रचाय आप भी हैं शादी शदा मैं भी हूँ अगर शादी शिदा होकर आपको इश करने का हक है तो मुझे भी यह तो सच है अमित लेकिन यह सब कुछ होने के बावजुत भी मेरे दिल में आपके लिए बहुत है आशिर्वादी जी कि पती परमिश्वर के यहां मेरा ग्रह प्रवेश मंगल मैं हूँ कि अब शुकी रहो हुआ है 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 अब यह तरीका बच्चा है हम लोग आज दिवाली के दिन माधूरी को विजा करा लाएं नंबर दो वाली बहुत तो ताउदेगी अब लेदेकर नंबर एक वाली बहु बच्ची है बेटा आजकर लड़कों में बड़ा इंकलाब आया है कही कि पहले वाली भी किसी और के नाम का सिंदुर लगा ले की अपाइब कि उसको राकियो कि आगया पैसब आपके बाद तुम इसी तरह है और क्या करें गए तो बेटा पैदा होने वाला था अगर उसने माल्की को सविकार करने से इंकार कर दिया मैंने कच्छी गोलिया नहीं खेलिये ये देखो खानूनी कागज ये बंगलाज, जमीन, जायदाद, जेबर्द, बैंक बैलन, सब मैंने बहु के नाम कर दिये, अब देखता हो कैसे उल्लू का पठ्था नहीं मानता अबो, चल्की को का उंसे ये ये होाँ लो दिवाली के दिन साक्षात रक्षमी आई है आओ बहु रानी आओ इस खर को पवित्र करो आओ बेटी आओ ने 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 मैंने बहुत पाप किये है और पापी मत बनाओ लो अपना घर पर नहीं है क्या उसका नाम मत लो यहां तुमसे कुछ नहीं चुपाना चाहता है अमीद मेरी नाख कट्वादी है हमारे खांदान की इजट मिट्ची में मिला जी लेकिन तुम फिकर मत करो भी अगर अब भी अमीद को अकल नहीं आई तो मैं उसे घर से लोगा यह देखो मैंने सब कुछ तुम्हारे नाम कर दिया है समीन जैदाद बंगला सब कुछ नहीं बाबुजी ऐसा कभी नहीं होगा क्यूंकि क्यूंकि मैं ही मादरी हूं और मालती थी जी हां यहां यह सच कह रही है जब अपने से बिल्कुल पेसा हारा कर लिया तो सब कुछ भूलकर इसे अपने पैरों पर खड़ा होना पड़ा और अमीद के दफ्तर में इसने नौकरी ले ली नहीं कर मालती बनकर उसया अपने जालिया कि अपने वकर सफ श यहां ऑपन मधुरी घु tenon कि तुम्हीं सर्फवती तुम्ही लक्ष्मी तुम्ही मालती इस और तुम्ही मालूम नहीं जो तुम्ही इस तुम्ही मुझे ब्श्वास हो गया वापस तो आएगा ज़रू जाएगा कहा है साथी की वह अपर लेजाओ कि असका देगे बच्ची की खबर मैं लूँगा श्रीकांत आज मेरी जिंदगी के सारे अर्मान पूरे हो गए दी वो तो हो नहीं थे हैं रही अमीद की बात इसका देगे बच्चे को घर आने दो पिर देखना मैं क्या करता हूँ हुआ है हुआ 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 है हुआ है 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 फिटेजर से पुद कंभ बंगया है चम से मैं एक्स वाई जैरबंगया बेट तुम शरापभे रहे रहे हो क्या करूं माम जिन्दगी भर डैड़ी मेरी खुशिया पीते रहे तो उसी गम में आस तुड़ी शराब पी ली पर ज्यादा नहीं पी है माम सिर्फ दस या बारा पेंग देखो अमिद पीटा वाट बेटा कोई अमिद नहीं कोई बेटा नहीं सब फिरिश अरे ये कंदी ची काल नमजकार जिराजी अवे जी जाजी के बच्चे ए आज तुझे बदाता हूं अगर हमालय नहुता तो क्या होता अगर हमालय नहीं आ होता तो उसकी जगह मेरा फाट खड़ा होता और अपने जूटे असरों से अधरी दुनिया को परबाद कर देथा और दुनिया को कर तुम्हारी इकलोते बेते हो तुम्हारी खुशी है हम भी तुम्हारे साथ तुम्हारी पत्नी माधरी को भूल जाएंगे मालती को याद करो सिर्फ मल नवरत करता हूँ उसने चूटा प्याय का आटस किया जाय मेरे साथ उसने प्रेप किया है मैं उसकी शकल सिंदे की बर नहीं से कुंगा उस्थे मुझे 아देत तुम जो जो भूलना चाहते हो हम भी वो सब भूलना चाहते हैं तुम कहो तो आपनी बहु माधुरी को घर ले आएंगे कभी माधुरी कभी मालती कभी माधुरी एक या मदाक लगा रखा आप लोग ने वालती को ना गांवाली चाहिए ना शेहर वाली मैं इसी तरह जिन्दीगे वर कुमारा रहूंगा और दिनावाले को बता दूंगा कि आप लोगा ने मेरी जिन्दी की तरह बर्बाद किया आप लोगा ने एक खुसरण बाप ने जीते जी अपने बेटे का गला खोड़ दिया उसे बर्बाद कर दिया मार दिया है बेशिक जो ऊपर जाएगा सब ठीक हो जाएगा तो तो हम यहां क्या कर रही हो मुझे माफ कर देखिये इसके अलावा मेरे पास और कोई चरह ने था जोटी मकार श्रेभी पहले औभी समें घुषकर मेरे सत्या कर ना रकिया अब घ्रलों कुझाई चाल तो ना कर शूरू किसा तो पेकर ओंगा पुदल मया ओता है गजएमें ! जाल... घर मैं अएमें ! वे वीद कि मैं अएमें ! कि पनी तो ? मैं और दिनात। यह यह क्या है शादी का मुल्डब मतलब अभी बताता है सजनों और देवियों ठैर मुरख हम बाहर थे हमारे वगय यह लोग देवियों सजनों कैसे हो गए लेव शुरू कर तेरा भाशन सजनों और देवियों अब लोग ने असलिव गिभी देखी होगी ना लूंस क्योंकि आज एक पति अपनी पत्री से त्बारा शादी करने तरह जोड़ा जोड़ कर अपनी पतनी से माफी मांगता हूं गया कर रहे हैं अब जरूर लगा लेकिन सचाई सामने आगे इस कमल यसी पत्नी के आसपास का कीचड मैं था और थे अमित के पिटाच यानिकि मैं इस पवित्र अगनी के सामने कि यहां हमारे साथ फिरे हो चुके हैं मैं मादरी को जनम जनम के लिए अपनी पत्नी सुखार करता हूं कि अब लेकिन आप अपरे बेटी अब रहने भी दे मुझसे मेरे दामाद का दुख न देखा गया इसलिए मैंने सब कुछ सब्सक्राइब बता दिया इसे माफ कर दो बहुरानी मुझे मालूम था कि करेली की सब्जी खाते खाते एक दिन इसे अकल जरू आए आज मैं बताता हूं श्रीकान अगर हिमालय न होता तो तो क्या होता तो बहुरानी होती कर दो कर दो